आज हम देखेंगे दंड आलेख से संबंधित कुछ उदाहरण। किसी स्कूल में वार्षिक समारोह के लिए बच्चों के जूतों के माप लिए गए। वे कुछ इस प्रकार थे। दी गई जानकारी को दंड आलेख के रूप में निरूपित कीजिए। चलिए एक इकाई बराबर 20 छात्र यह पैमाना लेकर दी गई जानकारी के आधार पर दंड आलेख खींचते हैं। कागज़ पर क्षैतिज रेखा x अक्ष और ऊर्ध्वाधर रेखा y अक्ष खींचे। हम जूते का माप x अक्ष पर दर्शाएँगे। इसी तरह हम एक इकाई बराबर 20 छात्र पैमाना लेकर y अक्ष पर छात्रों की संख्या दर्शाएँगे। चूँकि सबसे अधिक मान 108 है, इसलिए हम y अक्ष पर छात्रों की संख्या 120 पर समाप्त करेंगे। अब हम जूतों के प्रत्येक माप के लिए ऊर्ध्वाधर में दंड खींचेंगे, जिनकी लंबाई छात्रों की संख्या निरूपित करेगी। इस प्रकार हम जूतों के सभी मापों के लिए दंड खींच लेंगे। इस प्रकार हमने दी गई जानकारी के लिए दंड आलेख खींच लिया है। अगला उदाहरण, दर्शाए गए दंड आलेख में भारत का एशियाई खेलों में प्रदर्शन निरूपित किया गया है। दंड आलेख को पढ़कर निम्न सवालों के उत्तर दीजिए। किस वर्ष भारत को अधिकतम पदक प्राप्त हुए? दंड आलेख में सबसे अधिक लंबाई वाला दंड 2018 वर्ष के लिए खींचा गया है। चूँकि पदकों की संख्या दंडों की लंबाई से निरूपित होती है, इसलिए हम कह सकते हैं कि भारत को वर्ष 2018 में सबसे अधिक पदक प्राप्त हुए हैं। 2010 में भारत को कितने पदक प्राप्त हुए? वर्ष 2010 के लिए खींचे गए दंड की लंबाई से हमें ज्ञात होता है कि भारत को 2010 में कुल पैंसठ पदक प्राप्त हुए। भारत को 2006 की तुलना में 2018 में कितने अधिक पदक प्राप्त हुए? 2006 में भारत को तिरपन पदक मिले तथा 2018 में उनहत्तर पदक मिले। दोनों वर्षों में प्राप्त पदकों की संख्या में उनहत्तर ऋण तिरपन बराबर सोलह पदकों का अंतर है। वर्ष 2010 से वर्ष 2014 तक पदकों की संख्या में कितनी गिरावट हुई है? 2010 में भारत को पैंसठ पदक प्राप्त हुए थे, जबकि 2014 में सत्तावन पदक प्राप्त हुए थे। इस तरह से वर्ष 2010 से वर्ष 2014 तक पदकों की संख्या में पैंसठ ऋण सत्तावन बराबर आठ पदकों से गिरावट हुई है।
अगला उदाहरण 2017 में भारत में एक सर्वेक्षण यानी सर्वे किया गया, जिसमें समाचार पत्रों के पाठकों की संख्या ज्ञात की गई। सबसे अधिक पढ़े जाने वाले कुछ समाचार पत्रों संबंधी ब्यौरा दंड आलेख में दर्शाया गया है। इसे पढ़कर निम्नलिखित सवालों के उत्तर आप स्वयं ज्ञात कीजिए। कौन से समाचार पत्र के पाठक सबसे अधिक है? हिंदुस्तान समाचार पत्र के पाठकों की संख्या कितनी है? लोकमत समाचार पत्र के पाठकों की संख्या कितनी है? दैनिक जागरण और लोकमत के पाठकों की संख्या में अंतर कितना है? तो आज हमने देखे दंड आलेख से संबंधित कुछ उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे जुड़ी कुछ गलतियां देखेंगे।